नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार के 9 साल पूरे होने पर भाजपा देश भर में कार्यक्रम कर रही है। इसी कार्यक्रम के तहत गृह मंत्री अमित शाह ने रविवार को पंजाब के गुरदासपुर में रैली की। शाह ने कहा, आम आदमी पार्टी जैसी खोखले वादे करने वाली सरकार हमने नहीं देखी। यहाँ के सीएम भगवंत मान हैं, लेकिन वो तो यहाँ रहते ही नहीं। वो कभी दिल्ली, कभी कोलकाता, कभी चेन्नई तो कभी महाराष्ट्र पहुंच जाते हैं। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल कहीं भी जाते हैं, भगवंत मान प्लेन लेकर पहुंच जाते हैं। समझ में ही नहीं आता कि वे मुख्यमंत्री है या पायलट। आज तक पंजाब की एक भी महिला के खाते में एक रुपया भी नहीं आया, लेकिन करोड़ों रुपए खर्च कर देश के अखबारों के फ्रंट पेज पर आम आदमी पार्टी की सरकार का विज्ञापन चलता रहता है। मान का पूरा समय केजरीवाल की पब्लिसिटी में बीत रहा है। शाह ने कहा, पंजाब में नशे का कारोबार बढ़ता जा रहा है। भगवंत मान की वजह से पंजाब की कानून व्यवस्था दिन पर दिन बद से बदतर होती जा रही है, लेकिन सीएम साहब के पास जनता के लिए समय नहीं है। चुनाव में पंजाब की जनता मान से इसका हिसाब मांगेगी। इससे पहले सुनील जाखड़ ने कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। जाखड़ ने इस दौरान गुरदासपुर के लोगों का आर्मी में योगदान को बताया। वहीं उन्होंने किसानों की भी बात रखी और यहाँ की लीची व शुगर बनाने के लिए गन्ने के उत्पादन में गुरदासपुर के योगदान के बारे में भी बातचीत की। उन्होंने 1965 की लड़ाई में पकड़े गए पाकिस्तानी पैटर्न टैंकों का किस्सा भी सुनाया, जिसमें उन्होंने बटाला में बनाए गए टैंक के कल पुर्जों की बात कही। जाखड़ ने कहा कि गुरदासपुर के लोगों के पास हुनर है, उन्हें सिर्फ मौका चाहिए। वहीं इससे पहले विरोध की आशंका पर सजा पूरी कर चुके बंदी सिखों की रिहाई की मांग कर रहे कौमी इंसाफ मोर्चा के नेताओं को हिरासत में लिया गया। उधर हरियाणा में भी किसान और सरपंच शाह की रैली का विरोध कर रहे हैं। किसानों का कहना है कि आंदोलन के दौरान किए समझौते लागू नहीं हुए। वहीं सरपंच हरियाणा सरकार के पंचायती कामकाज में ई टेंडरिंग का विरोध कर रहे हैं। इसे देखते हुए पुलिस ने करीब 130 लोगों के वारंट जारी किए थे, लेकिन वे एसडीएम कोर्ट में पेश नहीं हुए। इसके बाद पुलिस अलर्ट होकर उनकी गतिविधियों पर नजर रख रही है। इसके अलावा शाह की रैली के विरोध में किसान और सरपंचों ने काले झंडे लगाने का ऐलान किया है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।